Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number thirty eight for class seventh, विषय सामाजिक विज्ञान है। और ये worksheet आपके लिए ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों, उसमें हम पाठ पाँच उद्योग इस चैप्टर को शुरू करेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए आज की worksheet में क्या दिया गया है। आप अपने दैनिक जीवन में जिन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं उनकी एक सूची बनाइए। तो देखिए, जैसे आप अपने दैनिक जीवन में जिन जिन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं उनकी आपको यहाँ पर अलग अलग एक सूची बनानी है। जैसे साफ सफाई से संबंधित है, साबुन, बाल्टी, मग है। खाना बनाने से संबंधित थाली, कटोरी, गिलास है। पढ़ाई लिखाई से संबंधित कलम या पुस्तक है। यातायात से संबंधित अगर हम बात करें तो साइकिल, रिक्शा, ऑटो हैं। और लास्ट में रहेगा अन्य। अन्य में आप जैसे मनोरंजन से रिलेटेड लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह आपको यहाँ पर और भी चीज़ों की क्या बनानी है, सूची बनानी है। सो यहाँ से आप इस तरह से इनकी सूची बना लेंगे। जैसे साफ सफाई से संबंधित हमने और लिखा है, हार्पिक है, सैनिटाइज़र है, शैम्पू, वाइपर, पोछा। इसके अलावा खाना बनाने से संबंधित गैस स्टोव है, सिलेंडर है, चाकू, चम्मच, प्लेट। इसके अलावा पढ़ाई लिखाई से संबंधित आप लिख सकते हो रबर, शार्पनर है, पैमाना, प्रकार, पेपर वेट। और यातायात से संबंधित बच्चों जेट, वायुयान, टैक्सी, मोटरसाइकिल। अन्य मनोरंजन से संबंधित है टीवी, मोबाइल, कैरम, कैरम बोर्ड है, लूडो, शतरंज, ठीक है। तो ये जो है आप लिख सकते हो। उसके बाद आगे आपसे पूछा गया है कि क्या ये वस्तुएं हमें प्राकृतिक रूप से इसी रूप में मिलती हैं? तो ऐसा तो नहीं है, ये वस्तुएं हमें प्राकृतिक रूप में इसी रूप में नहीं मिलती हैं। तो हमने क्या लिख दिया, हमने यहाँ पे लिखा नहीं, हमें ये वस्तुएं जो है ये कच्चे माल से ऐसे बनानी पड़ती हैं। ऐसा नहीं है कि प्राकृतिक रूप में ही हमें इसी इसी तरह से हमें पेपर वेट मिलता है, शार्पनर मिलता है, नहीं, हमें वो बनानी पड़ती हैं फैक्ट्रीज़ में, उद्योग में। यदि नहीं तो फिर ये कहाँ से और कैसे मिलती हैं? तो ये कहाँ से मिलती हैं? ये हमें उद्योगों से मिलती हैं, ठीक है। तो हम लिख देंगे ये हमें उद्योगों से मिलती हैं। वास्तव में उद्योगों का संबंध उन आर्थिक गतिविधियों से है जो कच्चे माल को लोगों के लिए अधिक मूल्यवान उत्पादों में परिवर्तित करते हैं। तो उद्योग क्या होते हैं? उद्योग होते हैं जो कच्चा माल होता है वो, ठीक है, लोगों के लिए उस कच्चे माल को अधिक मूल्यवान उत्पादों में परिवर्तित कर देता है। जैसे कि गन्ना है, ठीक है, अब गन्ना क्या है, गन्ने से क्या बनी, शुगर बनी, चीनी बनी। तो बच्चों जो चीनी है उसका मूल्य गन्ने से क्या होगा, ज़्यादा होगा। साथ ही साथ जो चीनी है उसके प्रयोग भी ज़्यादा होंगे। जैसे चीनी से हम मिठाई बना सकते हैं लेकिन गन्ने से तो नहीं बना सकते। इसलिए ये सारा किसके कारण संभव हो पाया, ये सारा संभव हो पाया उद्योग के कारण। आप देखिए लकड़ी है, लकड़ी का प्रयोग हम ऐसे लिखने में तो नहीं कर सकते, लेकिन लकड़ी से जो पेपर बनता है उसके तो बहुत सारे प्रयोग हैं। और पेपर जो है वो लकड़ी से ज़्यादा मूल्यवान भी है और उसकी कीमत भी ज़्यादा हो जाती है। तो उद्योगों के कारण जो कच्चा माल होता है उसकी कीमत, उसका मूल्य जो है वो बढ़ के और वो कीमती हो जाता है। ठीक है, उसके बाद देखिए इन्हें विनिर्माण क्षेत्र या द्वितीय क्रियाकलाप की गतिविधियां भी कहते हैं। तो जो चीज़ों का मूल्य बढ़ा देते हैं उसको क्या कहा जाता है, उसको विनिर्माण क्षेत्र कहा जाता है। वी का मतलब होता है दोबारा और निर्माण का मतलब जैसे बनाना, तो क्या कहा कहेंगे, विनिर्माण क्षेत्र। ठीक है, यानी कच्चे माल से चीज़ों को दोबारा नई जो है कुछ बनाना, या द्वितीय क्रियाकलाप की गतिविधियां भी कह सकते हैं। अब हम उद्योगों का वर्गीकरण कच्चे माल के आधार पर अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं। जैसे देखिए कच्चे माल के आधार पर कच्चे माल का प्रकार हो जाएगा, जैसे वनस्पति है, फसल है, जंतु आधारित दूध और चमड़ा है, उत्पाद हैं, तो ये क्या हो जाएंगे, ये कृषि आधारित हैं। और इसमें निर्मित वस्तुएं कौन सी होंगी, गन्ने से चीनी, सरसों से तेल, कपास से सूती वस्त्र, गेहूं से आटा बनता है, दूध से पनीर बनता है, घी से मक्खन आदि, चमड़े से बैग बनता है। तो ये सब क्या है, ये सब यानी कृषि के ऊपर जो कच्चे माल, कृषि से मिलने वाले कच्चे माल के ऊपर आधारित हैं, वो जो है उद्योग हैं जो इस तरह से बदले जाते हैं। उसके बाद दूसरा अगर हम बात करें तो वो है खनिज आधारित। तो खनिज आधारित में क्या होगा, जिसके अंदर जो कच्चा माल है वो धातु होती हैं, जैसे कि लोहा, तांबा, एल्यूमिनियम। अब हम लोहा अगर हमें जो मिलता है उसको हम एज इट इज़ तो प्रयोग नहीं कर सकते, उसको हम ऐसे कैसे उससे मशीन जो बनाते हैं ऐसे कैसे तो काम नहीं ले सकते, उसे हमें बदलना पड़ेगा, मशीन में बदलना पड़ेगा। जैसे अगर हमें मशीन चाहिए तो लोहे से मशीन बनाएंगे, लोहे से सरिया बनाया, अन्य उपयोगी सामग्रियां बनाई, तांबे से बिजली के तार बनाए, एल्यूमिनियम से बर्तन बनाए। ठीक है, डायरेक्ट एल्यूमिनियम को हम बर्तन की तरह यूज़ नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये क्या हो जाएंगे, खनिज आधारित उद्योग हो जाएंगे, जिनको हम जो है इसमें भारी उद्योग भी कह सकते हैं। तीसरा है समुद्र आधारित। समुद्र आधारित उद्योग कैसे होंगे, सागर या महासागर से प्राप्त जो सामग्री होती है उसके आधार पर जो होते हैं, जैसे समुद्री भोजन है, मछली का तेल है, सीप से मोती निकाली जाती हैं, तो वो कैसे उद्योग होंगे? वो समुद्री जो है समुद्र आधारित होंगे। इसके अलावा जैसे समुद्र से नमक को अलग किया जाता है तो वो भी समुद्री आधारित उद्योग है। नेक्स्ट है बच्चों, वन आधारित। वनों से प्राप्त सामग्री से जो उद्योग धंधे चलते हैं उनको हम वन आधारित कहेंगे। तो कागज़ के लिए जैसे लुगदी, शहद, औषधियाँ, तो वो क्या है, वो वनों से प्राप्त सामग्री के ऊपर आधारित होते हैं, तो उनको हम वन आधारित कहेंगे। ठीक है, अब देखिए आपको यहाँ पे बहुत ही आसान से बच्चों प्रश्न दिए गए हैं चार। पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित उद्योगों को कच्चे माल के आधार पर आपको वर्गीकृत करना है, जैसे वनस्पति तेल है, चमड़े का जूता, ब्रेड बनाना और कागज़। तो इनको जो है आपको क्या करना है, इनको वर्गीकृत करना है। सो यहाँ से आप इसका आंसर करेंगे। पहला है वनस्पति तेल। तो वनस्पति तेल जो है वो किस पर आधारित है, कृषि पर आधारित है। चमड़े का जूता कृषि आधारित है। ठीक है, ब्रेड बनना बनाना, ब्रेड बनाना आटे से ब्रेड बनता है, गेहूं से बनता है, तो वो क्या है, कृषि आधारित है। उसके बाद है कागज़। कागज़ भी क्या है, कागज़ जो है वन आधारित है, लकड़ी से कागज़ बनता है तो कागज़ वन आधारित हो गया। तो इस तरह से आपको इनका वर्गीकरण करना है। प्रश्न दो है, नमक उद्योग कच्चे माल के आधार पर किस प्रकार के उद्योग का उदाहरण होगा और क्यों? तो नमक जो है वो हमें कहाँ से मिलेगा, समुद्र से मिलेगा, तो ये समुद्री आधारित हो जाएगा क्योंकि नमक समुद्र से प्राप्त उत्पाद है, इसलिए ये समुद्री आधारित उद्योग हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रश्न तीन है, उद्योग किसे कहते हैं, इसके क्या लाभ हैं? तो बच्चों पहले उद्योग की परिभाषा लिखेंगे और फिर इसके लाभ लिखेंगे। तो एक उद्योग क्या होता है, एक उद्योग निर्माताओं या व्यवसायों का एक समूह है जो एक विशेष प्रकार की वस्तुओं या सेवाओं का उत्पादन करता है। ठीक है, उद्योग क्या करते हैं, एक विशेष प्रकार की वस्तुएं या सेवाओं का उत्पादन करते हैं। उद्योग के लाभ क्या हो जाएंगे? देखिए, यह अन्य देशों पर निर्भरता कम करता है और अर्थव्यवस्था में सुधार करता है। यानी कोई चीज़ हम अपने देश में बनाते हैं, हमारे देश में उद्योग धंधे हैं, तो हम दूसरे देशों से जो है उनके ऊपर निर्भर नहीं रहते और उनसे हम सामान नहीं मंगवाते, और उससे क्या होता है, हमारे देश की अर्थव्यवस्था में सुधार होता है। इससे जीवन स्तर में वृद्धि होती है, जीवन स्तर जो है इससे जो है अच्छा होता है। नेक्स्ट है, यह बेरोजगारी को दूर करने में मदद के नए रोजगार के अवसर पैदा करता है, यानी उद्योग धंधे लोगों को रोजगार देते हैं। तो ये जो है क्या हो जाएंगे, उद्योग के लाभ हो जाएंगे, जो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए प्रश्न चार है, आज के दिन आपने जिन वस्तुओं का उपयोग किया है उनकी एक सूची बनाइए और उनके लिए कच्चे माल का आधार क्या होगा पता कीजिए। तो आपने जिन जिन वस्तुओं का उपयोग किया है उनकी सूची आपको बनानी है, ठीक है, और कच्चे माल का आधार क्या है वो बताना है। हमने आज वस्त्र यूज़ किए, ठीक है, उत्तर लिख देंगे ना ऐसे टेबल बना के। तो वस्त्र किए तो वो कृषि आधारित है, पुस्तकें पढ़ी हमने तो वो वन आधारित है, नमक हमने प्रयोग किया तो वो समुद्री आधारित है, जूते हमने लिए कृषि आधारित चमड़े से बनते हैं, ठीक है। दवाइयाँ वो वन आधारित हैं, शहद लिया वन आधारित है बच्चों, बर्तन हमने प्रयोग किए वो खनिज आधारित है। तो इस तरह से आप टेबल बना देंगे। तो ये थी आपकी आज की एसएसटी की worksheet. आई होप सभी बच्चों को ये क्लियर है। कोई भी डाउट है प्यारे बच्चों तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching, have a nice day.